दिवाली के दिन औद्योगिक नगरी फरीदाबाद सबसे अधिक प्रदूषित रही। दिवाली बीत जाने के बाद भी आसमान में प्रदूषण की मात्रा काफी ज्यादा देखने को मिली। इससे लोगों की सेहत पर खतरनाक असर पड़ सकता है। आसमान में फैले प्रदूषण से श्वास लेने और आंखों में जलन महसूस होने लगती है। इस तरह के मौसम से बचने के लिए डॉक्टरों का कहना है कि लोगों को अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए और आंखों को पानी से साफ करना चाहिए।
देखिए, दिवाली के बाद जिसको आप पोल्यूशन करें बेसिकली स्मोग है, ये फोग नहीं है। स्मोग होता है जब जिसमें फोग के साथ आपके एलिमेंट्स कुछ हवा में जो हैं वो घुल जाते हैं, जैसे कि cadmium, sulphur, nitric oxide, carbon monoxide. और इसका मुख्य कारण अगर मैं कहूँ तो दिवाली के बाद जो पटाखे जो यूज़ हुए हैं, एक वो है। दूसरा आपने देखा होगा कि बार बार सरकार भी अनुरोध कर रही है और आपने भी देखा होगा जो पराली जलाई जाती है, एक ये भी इसमें ऐड करता है। तो इन दोनों चीज़ों की वजह से स्मोक सारे दिल्ली एनसीआर में आसपास में फैला हुआ। जहाँ तक सवाल है कि इससे क्या दिक्कत हुई है वो आपने खुद भी बताया और आप जानते हैं कि इससे खास करके बच्चों में और बुज़ुर्गों में दोनों में सांस लेने की तकलीफ़ बढ़ जाती है या सांस की बीमारी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके अलावा स्किन डिजीज़ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, आँखों में डेफिनेटली एलर्जी और जलन होती है। पुराने हृदय रोगी अगर वो हैं या हार्ट फेलियर के पेशेंट हैं तो उनकी तकलीफ़ बढ़ जाती है। जहाँ तक बीमारी का ये है, इनके ये बढ़ने के चांसेस हैं। देखिए, सबसे बेहतर उपाय तो यही है कि हम सब प्रण लें कि हम पटाखे कम से कम चलाएं। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि इमीडिएटली बंद हो जाएगा, तो एक तो ये प्रण लें ताकि प्रदूषण और पोल्यूशन कम हो सके। दूसरा, गाड़ियों का इस्तेमाल, जैसा कि बार बार पहले भी एनजीटी ने भी कहा था और वे कोशिश करी जाती है कि जब तक अति आवश्यक ना हो गाड़ी का इस्तेमाल कम करें या दूसरे अल्टरनेटिव व्हीकल या साधन इस्तेमाल करने की कोशिश करें ताकि कार्बन मोनोऑक्साइड और ये धुआं जो इस मौसम में खास करके स्मोक में कन्वर्ट हो जाता है ये थोड़ा सा कम हो। तीसरी चीज़ मैं यही कहूँगा कि इंतज़ार तो करना पड़ेगा, स्मोक अपने आप ही ख़त्म होता देर सवेर से जब हवा चलनी पड़ जाएगी, लेकिन फिर भी सावधानियाँ तो हमें बरतनी पड़ेंगी। जहाँ तक संभव हो जब तक आवश्यक ना हो, खास करके सुबह और शाम घर से बाहर ना निकलें, निकलना पड़े तो चश्मा या पहन के या मुंह पर कपड़ा लगा कर जाएं ताकि आपको सांस लेने में या ये आपके फेफड़ों में अंदर ना जाए। और फिर भी इसके बावजूद भी कोई एक्सपोजर हो जाता है तो आंखों को ठंडे पानी से धोने की कोशिश करें और सुबह शाम कोशिश करें कि जब स्मोक ज़्यादा हो उस वक्त आप अपने घर में भी अगर पंखा या इस्तेमाल करें तो खिड़की दरवाजे इस वक्त थोड़ा सा अवॉइड करें ताकि आपको सब स्वच्छ हवा जो है वो मिल सके। यही किया जा सकता है और इंतज़ार करना पड़ेगा आपको स्मोक के छटने का।